तो कोरोना महामारी को लेकर सरकार जितनी गंभीरता दिखा रही है, वास्तविकता में तस्वीर कुछ और ही नजर आ रही है। चाहे साफ सफाई की बात हो या अन्य सुविधाएं हो, इन तमाम बातों का जायजा लिया हमारे साथी Begusarai से संवाददाता पंकज कुमार झा ने।
इस महामारी में जहां अगले वर्ष कोरोना काल में गंगा बड़ी स्वच्छ दिखाई देती थी, लेकिन इसके बनिस्बत इस वर्ष काफ़ी गंदा देखने को मिल रहा है। जहां एक स्थानीय मलाह हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मैं आपकी बात कराना चाहता हूं कि इनका व्यवसाय और गंगा कितनी मैली हो गई है। मैं इनसे सीधी बात करा रहा हूं। क्या पूरा मामला है जो गंगा इतनी मैली हो गई है?
पहले पहला से ज़्यादा गंदगी हो गई गंगा में अब। अब तो उतना आदमी भी नहीं आता है नहाने के लिए। जितना लहास आता है भस के इधर सब चला जाता है। Bihar में बहुत हो गया बीमारी। उसके बाद गंदगी बहुत हो गया गाँव में, नहाने वाला भी आदमी नहीं आता है इसी कोरोना के डर से। अब लाश डेली आता है एंबुलेंस से दस गो बीस गो घाट पे जलने के लिए, समझ गए।
आप जो रोजगार करते थे मछली का, उस पर क्या असर पड़ा?
मछली अभी नहीं मिलता है, वही मिलबो करता है तो कोई नहीं खाता है। कोई बीमारी बोला है मछली बीमारी हो गया, मलाह क्या करेगा, बैठे रहता है, रोजी रोजगार सब मर गया।
जो गंगा निर्मल पहले हुआ करती थी, अब मुझे लगता है कि ये इतनी दूषित हो गई है कि मैं अगर यहाँ से स्नान करके जाऊँ तो निर्मल की जगह दूषित हो जाऊँगा।
कि यहाँ पर दाह संस्कार सभी लोग को होता है, कोविड या वो अन्य लोगों, यहाँ पर सभी को दाह संस्कार किया जाता है। पर यहाँ पर साफ सुथरा की थोड़ा व्यवस्था नहीं है और कोई बात कोई दिक्कत नहीं है। और थोड़ा मलिक से मैं अनुरोध करूँगा सर ना कि सभी लोग अपना नियम और कानून से थोड़ा सा व्यवहार करें सभी को।
आप लोगों पर आरोप लग रहा है कि आप लोग अधिक पैसा वसूली कर रहे हैं इस महामारी में।
सर हम तो चार महीना पर यहाँ आते हैं। रही बात जितने भी मलिक समाज हैं कितना देते हैं, मांगने का काम तो बहुत है हमरा लोग को, बहुत चीज़ मांगते हैं, हंसा खिला कर, पैर पकड़ कर, दाढ़ी पकड़ के, उससे जबरन ज़बरदस्ती तो नहीं मांगते हैं सर। हम पसारी हैं, पुनिया हैं, उनका देना काम है, मेरा लेना काम है। हमने बहुत कुछ मांगते हैं, लेकिन कितना देते हैं, हज़ार, पंद्रह सौ, दो हज़ार। कोई ऐसा पार्टी आ गया, कोई अगर पाँच हजार कभी दे दिया तो नाम पट गया सिमरिया घाट में। जो बेरोजगार आदमी आता है उसको हजारों में आग देते हैं, पौनों सौ में।
गंदगी के लेकर कई सवाल उठ रहे हैं कि यहाँ गंदगी अंबार लगा हुआ है।
गंदगी के लिए तो सर तो दो गो स्टाफ रहता है सर। अभी कोविड नाइन वाला जो बॉडी आ रहा है किट फिट वाला, इसलिए भावना लगता है, इसलिए काम में थोड़ा ढिलाई है और कोई बात नहीं है। उससे हम लोग गुजारिश करते हैं प्यार से प्रेम से, उसको मार्ग तो नहीं है ना कहेंगे स्टाफ को, वो भी मलिके समाज को कोई करेगा, कोई अदर कास्ट तो करेगा नहीं सर। तो मलिकी समाज में जो करता है उसको प्यार से प्रेम से कर कहते हैं, यही सब बात है। उसको प्यार से मोहब्बत से करवाते हैं, उसको खर्चा देते हैं।
स्थानीय लोगों के द्वारा आपको बताया गया कि कितनी सुख सुविधा दी गई है सफाई पर या कितने पैसे वसूले जाते हैं। अब यह नासूर ना बन जाए, ये वक्त तो बताएगा। लाइव सेवन के लिए पंकज कुमार, Begusarai.